Hello Everyone आज हम बनाएँगे झटपट बनने वाले मैदे की बर्फ़ी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने 1-कप मैदा ले लिया है। मैदे को हम भून लेंगे और 2 से 3 मिनट ही इसको भूनना है, जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए। अब मैदे को भूनते हुए 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम 3/4 कप दूध डाल देंगे और इसको हल्का गर्म होने देंगे। दूध गर्म हो गया है। यहाँ पे हम आधा कप चीनी का डाल देंगे और दूध और चीनी को अच्छे से घुलने देंगे। दूध और चीनी अच्छे से घुल गई है। इसे 1 से 2 मिनट तक और पकाएँगे। यहाँ पे आप हरी इलायची भी कूट के डाल सकते हैं। अब हमने आधा कप मिल्क पाउडर ले लिया है। मिल्क पाउडर डालने से बर्फ़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब यहाँ पे हम थोड़ा-थोड़ा मैदा डालेंगे और इसे हिलाते जाएँगे, जिससे कि इसमें गुठलियाँ नहीं पड़ेगी। आप यहाँ पे मोटे पेंदे वाली कढ़ाई को यूज करिएगा। अब यहाँ पे 1 चम्मच हमने घी डाल दिया है और इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब मैदे के डो को प्लेट में डाल के अच्छे से सेट कर लेंगे। इसे 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। अब ये अच्छे से सेट हो चुकी है। यहाँ पे हम थोड़ा सा चांदी का वर्क लगा देंगे। अब यहाँ पे हम चाकू से इसे काट लेंगे। यदि कोई घर पे मेहमान आ जाए या मिठाई खाने का मन करे तो आप इसी तरीके से झटपट मिठाई बना के तैयार कर सकती हैं।